हे नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों बात करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी SBI के बारे में, ठीक है ना। चार सौ अठारह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। बहुत सारे मैसेज, बहुत सारे मैसेज हमें आ रहे हैं कि भैया क्या रेंज इसका बन रहा है, कई दिनों से एक रेंज में फंसा हुआ है, तो अभी ये क्या लगता है पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, छः सौ के टारगेट भूल जाएं या क्या करें। तो मैंने कहा क्यों नहीं इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया जाए, लेवल्स के ऊपर, टेक्निकल्स के ऊपर, फंडामेंटल्स के ऊपर, सारे चीज़ों के ऊपर। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Angel Broking, Upstox and IIFL में डीमैट अकाउंट ओपनिंग के लिंक मिल जाते हैं। हमारे लिंक के थ्रू आप चाहो तो डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रीमियम ग्रुप में मैं ऐड कर लूँगा। अभी समझते हैं चीज़ों को। यहाँ पर देखिए, अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो भाव है चार सौ अट्ठारह रुपये के आसपास चल रहा है। वन डे के कैंडल्स मैंने लगाए हुए हैं। मैं थोड़ा सा चार्ट को छोटा करूंगा और आपको चीज़ें दिखाने की मैं कोशिश करूंगा। मार्केट का सिनेरियो क्या था जब प्री कोविड का टाइम था, ध्यान से समझिएगा। प्री कोविड के टाइम पे मार्केट कहाँ पे ट्रेड करता था, तीन सौ, तीन सौ चालीस के आसपास। ऊपर कहाँ गया था, तीन सौ बहत्तर के लेवल्स भी हमें दिखे थे। और छोटा अगर करूँगा तो आपको यहाँ पर दिखेगा कि यहाँ पर भैया तीन सौ सतहत्तर का लेवल भी हमें दिखाया है बाजार ने। लेकिन एक रेंज में SBI का जो रेंज था, एक रेंज में वो चला करता था, नीचे दो सौ चालीस, दो सौ पचास, ऊपर तीन सौ साठ, तीन सौ सत्तर, ऐसे रेंज में एक घुमा करता था। उसके बाद कोविड के टाइम पे क्या हुआ, एक हमें गिरावट देखने को मिला जो कि सारा बाजार पे भारी पड़ा। ये डेढ़ सौ के आसपास आया और बहुत तेज़ी के साथ रिकवरी करता हुआ स्टॉक। यहाँ पे गैप अप ओपनिंग दिया हमें, कौन से लेवल पे, ये लेवल से अगर देखें यहाँ पर तीन सौ साठ के लेवल से एक बड़ा गैप अप दिया और उसके बाद मार्केट ऊपर ही चलने लग गया। हुआ क्या, ध्यान से समझिएगा, टेक्निकल्स में ही सारी बातें छुपी हैं। अगर आप सही तरीके से टेक्निकल्स को एनालाइज करना सीख गए ना तो बाजार में पैसा कमाना दोस्त बहुत आसान हो जाएगा। क्योंकि शॉर्ट टर्म में अगर हम लेवल्स निकाल लेते हैं तो लॉन्ग टर्म का हमें थोड़ा बहुत अंदाज़ा लग जाता है मार्केट ने क्या सिनेरियो रचा। यहाँ पे हमें एक गैप अप ओपनिंग मिला, अब मार्केट यहाँ पे काफ़ी दिन जो है वो ऊपर के लेवल्स पे हमें दिखाया, सस्टेन किया। लेकिन फिर हमें क्या नज़र आया, यहाँ पे हमें एक पैटर्न फॉर्मेशन नज़र आया। उसके बाद मार्केट ने फिर एक लोअर लेवल दिखाया। यहाँ पे हमने वीडियोस बना बना के बना बना के यही कहा कि कहीं भी नहीं जाने वाला। बहुत सारे यूट्यूबर्स थे जो कह रहे थे अभी ये चला जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। मैंने एक ही बात कहा, कहीं नहीं जाने वाले, पाँच सौ के टारगेट है। अभी भी मैं वही कह रहा हूँ कि पाँच सौ के टारगेट के लिए जिंदा है ये बैंक। बस सिर्फ करना क्या है, हमें पेशेंस चाहिए आपको। मैं लेवल्स समझाने वाला हूँ, अब ध्यान से समझिएगा लेवल्स को। मार्केट में हुआ क्या, किस तरह से मार्केट ने प्राइस एक्शन बनाया, नीचे के लेवल्स पे आया 322 के आसपास, कई सारे न्यूज़ेज आई, मार्केट ऊपर गया ऊपर गया और यहाँ पे अभी अभी देखें तो हाईएस्ट प्राइस के आसपास मार्केट कंसोलिडेट किया काफ़ी टाइम, काफ़ी टाइम मार्केट इस रेंज में फंसा हुआ है। आप अगर देखोगे तो अभी मार्केट फिर से हमें इस रेंज का ब्रेकआउट देने का कोशिश कर रहा है। अगर मार्केट एक दो तीन दिन हो गए हैं तो अगर मार्केट इस रेंज के ऊपर चलता हुआ हमें नज़र आता है, ये रेंज कौन सा है ध्यान से समझिएगा। ये रेंज मैं एक बार आपको यहाँ से दिखाता हूँ। ये रेंज है चार सौ चौबीस रुपये का, चार सौ पच्चीस रुपये, चार सौ चौबीस पच्चीस के ऊपर निकलता हुआ नज़र आता है तो 442 का हाई भी ब्रेक करेगा और, और भी ऊपर जाएगा। ये टेक्निकल्स कहते हैं, राइट। अभी सिर्फ टेक्निकल्स से बात नहीं बनने वाला है, यहाँ पे हमें न्यूज़ेस को भी फॉलो करना है। तो मैं आऊँगा सीधा न्यूज़ के ऊपर। कुछ न्यूज़ है यहाँ पर, अगर मैं SBI की बात करूँ तो एक न्यूज़ आपको यहाँ पे नज़र आएगा। क्या नज़र आएगा? SBI to raise up to चौदह हज़ार करोड़ वाया 81 कैपिटल, 80 बॉन्ड्स के जरिए यहाँ पे किस तरह से चौदह हज़ार करोड़ रुपए रेज करेगा। अब जब किसी भी आ, कंपनी में, किसी भी बैंक में, कंपनी में, किसी में भी पैसा अगर इनफ्लो होता है, पैसा इन्फ्यूज़ होता है अगर, तो क्या होता है? तो भाई अगर किसी भी बैंक में, किसी भी कंपनी में अगर पैसा आता है तो स्टॉक के जो प्राइजेज हैं वो ऊपर जाएंगे। उसके पीछे का रीज़न है कि कंपनी पैसों का इस्तेमाल करेगी अपने बिजनेस बढ़ाने में, अपने ग्रोथ के लिए इस्तेमाल करेगी और लॉन्ग टर्म में जो है कंपनी को फ़ायदा होगा। शॉर्ट टर्म में हो सकता है आपको प्राइजेज ऊपर जाती हुई ना नज़र आए या न्यूज़ का इम्पैक्ट एक बार पड़े और फिर नीचे आ जाए, लेकिन वो जो पैसे का इस्तेमाल किया गया है लॉन्ग टर्म में उस कंपनी को बेनिफिट देने वाला है। जब उनके रिजल्ट्स आएंगे, रिजल्ट्स में वो बेनिफिट दिखने वाला और जो स्टॉक है वो ऊपर चलने ही वाला है, राइट। और SBI कोई छोटी मोटी बैंक है नहीं। अगर पूरे सरकारी बैंक्स में मैं किसी का बात करूं तो हाथी है SBI सरकारी बैंकों में ना, पीएसयू सेक्टर का हाथी जो है वो SBI है। बैंक्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, पीएसबी के बारे में बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर देखें तो तीन लाख तिहत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैप यहाँ पे हमें नज़र आ रहा है। काफ़ी बड़ा मार्केट कैप हमें चार लाख करोड़ के आसपास का नज़र आ रहा है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्त, करंट प्राइस आपके सामने नज़र आ रहा है, हाईएस्ट चार सौ बयालीस रुपये नज़र आ रहा है। स्टॉक का जो बुक वैल्यू है तीन सौ नौ रुपये है। अभी भी स्टॉक जो है अपने बुक वैल्यू के आसपास कामकाज कर रहा है, जबकि सारे बैंक के बहुत आगे निकल चुकी हैं। तो एक अच्छी खासी चीज़ यहाँ पे हमें ये भी नज़र आ रहा है। एक चीज़ और यहाँ पर मैं देखूंगा, थोड़ा सा मैं यहाँ पे आऊँगा, तो यहाँ पे अगर देखें तो SBI जितना भी इसका पीर है सब में टॉप पे बना हुआ है, आप देख पाओगे, जैसे कि पहले ही मैंने बता दिया। तो अगर कोई भी मतलब सरकारी बैंक में इन्वेस्टमेंट की बात आती है तो और भरोसे की बात आती है, वैसे कम पर सरकारी बैंक तो जाती है नहीं कहीं, लेकिन फिर भी अगर कोई बढ़िया रिटर्न दे सकता है तो मुझे लगता है वो तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ही सेट है, है ना। यहाँ पे रिजल्ट्स वगैरह पे भी आप नज़र थोड़ा बहुत मार सकते हो, ठीक है, एनपीएस वगैरह भी सही है, ठीक ठाक सा आया था। और यहाँ पर अगर देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न पे तो 57% जो है वो प्रमोटर्स के पास है और यहाँ पर एफ आईज ने 10% के अराउंड होल्ड कर रखा है। वहीं डी आईज के पास अगर बात करेंगे 24% गाइस डी आईज के पास है। पब्लिक के पास देखें तो सिर्फ 7.83% हमें नज़र आ जाता है। तो अगर बात करें SBI की तो बहुत अच्छा पिक होना चाहिए मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिहाजे से। लेकिन अगर हम बात करें टेक्निकल्स के हिसाब से शॉर्ट टर्म में, तो मैंने पहले भी डिस्कस कर लिया आपके साथ कि इसको ज़रूरत है सिर्फ छः, सॉरी, चार सौ अट्ठाईस रुपये के ऊपर सस्टेन करने की। चार सौ अट्ठाईस रुपये के ऊपर अगर बाजार सस्टेन करता है तो बहुत बढ़िया टारगेट आपको कुछ ही दिनों में देखने को मिलने वाला है दोस्त, कुछ ही दिनों में नज़र रखिएगा। कुछ, अ, अगर मैं यहाँ पर कुछ पैरामीटर्स लगाऊं, एक मैं लगाऊंगा यहाँ पर आर एस आई, तो आप यहाँ पर देखोगे तो ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज़्यादा ओवरबोर्ड जोन में है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। 54 का आर एस आई चल रहा है, बढ़िया है। मुझे तो लग रहा है एक शानदार यहाँ से, अ, बाउंस बैक बनने का उम्मीद नज़र आ रहा है, है ना। तो देखते हैं फ़िलहाल कुछ ही दिनों में मार्केट क्या कहता है। वैसे मार्केट के चांसेस ज़्यादा हैं कि मार्केट जो है वो बुलिश में ही रहे, है ना। जो भी होगा अपन देखते हैं और फिर अगेन ट्रेड लेंगे। Thank you guys, thanks for watching this video.